आलू का पराठा खाना हर किसी को पसंद होता है और ठंड के मौसम में ये पराठे खाने का मज़ा ही कुछ और है। और इस ठंड के मौसम में पराठों का मज़ा दोगुना करना है तो बनाइए तंदूरी पराठा। तो चलिए आज हम बनाएंगे आलू का तंदूरी पराठा, जो लगता है बहुत ही ज़्यादा लाजवाब और इसे बनाना बेहद आसान। घर पर इसे तवे पर आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
यूँ तो आप सिंपल से आटे से डो तैयार कर सकते हैं, लेकिन हम पराठों को और भी ज़्यादा लाजवाब बनाने के लिए ये डो तैयार करेंगे पिसे हुए पालक से, जो आयरन से भरपूर होता है और बहुत ही टेस्टी पराठे बनते हैं। तो हमें लेना है दो मुट्ठी के करीब पालक। पालक को अच्छे से धुल लें और ऐसे रफली कट कर लें, क्योंकि इसे हमें पीसना है तो ऐसे रफली ही कट कर लें। मिक्सी के जार में डालेंगे, बहुत ही थोड़ा सा पानी डालकर इसे पीस लेंगे। थोड़ी सी पालक पहले डालें और बहुत ही थोड़ा सा पानी। जब पालक पिस जाए तो बाकी की पालक इसी में डालते जाएं। ये सारी की सारी पालक कम पानी में पिसकर तैयार हो जाएगी। इस तरीके से पालक को पीस लेना है। जितने लोगों के लिए भी आपको पराठा बनाना है उतना आटा ले लीजिए। इसमें थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ी सी कसूरी मेथी और बहुत ही अच्छा सा सोंधापन लाने के लिए सफ़ेद तिल ज़रूर डालें। ठंड में जब भी पराठे बनाएं सफ़ेद तिल डालना ना भूलें, इससे पराठे बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। नमक डालेंगे स्वादानुसार, दो चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल डालेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। सारी चीज़ें जब अच्छे से मिल जाए तो हमने जो पिसी हुई पालक तैयार किया है इसी से ये डो तैयार करेंगे। इससे ये डो एकदम ग्रीन ग्रीन आयरन से भरपूर तैयार होगा। फिर आप इसकी चाहे कचौड़ियाँ बनाएं, पूड़ी बनाएं या फिर पराठे बनाएं, बहुत ही लाजवाब बनते हैं। ये पराठे स्वादिष्ट तो होते ही हैं, साथ ही फायदेमंद भी होते हैं, आयरन से भरपूर होता है। ये डो एकदम सॉफ्ट सा तैयार करना है। पहले जो हमने पालक पीस कर रखा है इसको अच्छे से मिला लेंगे। फिर पानी की ज़रूरत हो तो ही डालें। अगर जितनी हमने पालक पीस कर रखा है इतने में ही ये डो तैयार हो जाए तो बहुत ही अच्छा है। तो ये ज़्यादा ग्रीन ग्रीन रहता है। अगर पानी की ज़रूरत पड़ती है तो आप थोड़ा सा पानी यूज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट सा डो हमने तैयार कर लिया है। बिल्कुल ऐसे ही तैयार करना है ताकि स्टफिंग अच्छे से डालते बने, नहीं तो अगर ये सख्त रहेगा तो अच्छे से स्टफिंग डालते नहीं बनता है। तो इस बात का ध्यान रखें, डो एकदम सॉफ्ट ही तैयार करें। ये डो तो तैयार हो गया है। अभी हम इसको ढककर रख देते हैं और पाँच मिनट के लिए इसे यूं ही छोड़ देते हैं। पाँच मिनट में ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तब तक हम तैयार कर लेते हैं स्टफिंग। स्टफिंग तैयार करने के लिए हमने दो मुट्ठी के करीब हरा धनिया रफली कट करके लिया है, दो हरी मिर्च और हरी लहसुन की पत्तियाँ। हरी लहसुन की पत्तियाँ मुट्ठी भर लिया है। इससे स्टफिंग बहुत ही टेस्टी बनती है। तो अगर आपको हरी लहसुन की पत्तियाँ मिल जाएँ तो ज़रूर ले लीजिए, इससे पराठे बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। और नहीं मिलती है तो जो लहसुन की कलियां होती हैं उन्हीं को यूज कर लीजिए। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे पीस कर तैयार करेंगे। अगर आप पानी डाल रहे हैं तो बहुत ही थोड़ा सा पानी डालें।
क्योंकि अगर ये गीला हो गया ज़्यादा तो स्टफिंग भी गीली गीली सी हो जाएगी, तो इस बात का ध्यान रखें। बहुत ही थोड़ा सा पानी या बिना पानी के पीस कर तैयार करें। आलू को उबाल कर छील कर एकदम बारीक मैश करके लिया है। मैश की हुई आलू में ये पिसी हुई हरी भरी सी धनिया डालेंगे, इससे ये स्टफिंग बहुत ही लाजवाब बनती है। फिर चाहे आप इसकी कचौड़ियाँ बना लें या पराठे, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। पिसी हुई धनिया को आलू में अच्छे से मिला देना है। जब तक आलू एकदम ग्रीन ग्रीन सी ना हो जाए, एक बराबर सी धनिया ना मिल जाए, तब तक इसे मिलाते रहे। ये स्टफिंग हमने तैयार कर लिया है और इधर आटा भी सेट हो गया है। आटा को एक बार फिर से थोड़ा सा मसल लेते हैं, इसे एकदम सॉफ्ट सा हो जाएगा। तो अभी हमें इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ बना लेनी है। ये पराठे आपको जितने बड़े छोटे से बनाने हैं उस हिसाब से ये लोइयाँ बना लें और इसमें स्टफिंग भर भर के डालना है। तो इसे अच्छे से गोल शेप देने के बाद थोड़ा सा इसे बड़ा कर लें, फिर इसमें स्टफिंग डालें। ये डो इतना सॉफ्ट है कि आप इसमें जितनी ज़्यादा स्टफिंग डालना चाहते हैं जी भर के डाल सकते हैं और एकदम भरे भरे से पराठे बना सकते हैं। इसे बंद करेंगे और फिर से गोल शेप देंगे और सूखा आटा लगाकर इसे हाथ से थोड़ा सा बड़ा करेंगे। इसे हाथ से थोड़ा सा बड़ा करने के बाद ही बेलें ताकि ये फटे नहीं। अगर आप इसे सीधे ऐसे ही बेलने लगेंगे तो ये फट जाएगा। तो बड़े ही हल्के हाथ से इसे इस तरीके से बेल लेना है। पराठे हमने बेल कर तैयार कर लिए हैं। इधर तवा भी गर्म है। तवे पर थोड़ा सा पानी छिड़केंगे ताकि ये पराठे इसमें चिपक जाएं। और ये तंदूरी पराठा बन रहा है तो तवे से ये गिरे ना, इसलिए पानी डालना ज़रूरी है ताकि ये पराठा इसमें अच्छे से चिपक जाए। एक साइड इसे हम अच्छे से सेक लेंगे। मीडियम फ्लेम पर सेकें, हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं, नहीं तो पराठे कच्चे ही रह जाएंगे। एक मिनट तक पराठों को नीचे की साइड अच्छे से सेक लेना है। फिर इसे पलटकर हम सीधे गैस में ऐसे सेकेंगे। तवे को पलटते और इसे थोड़ी-थोड़ी देर में उठा उठा कर चेक करते रहें ताकि ये एक जगह पर जले नहीं। इसे घुमा घुमा कर अच्छा सा सुनहरा होने तक सेक लेना है। पराठों में अच्छे से चित्तियाँ पड़ जाएं, एक बराबर से सिक जाए, कहीं कम कहीं ज़्यादा नहीं। गैस को थोड़ी देर मीडियम थोड़ी देर लो रखें और इसे घुमा घुमा कर इस तरीके से सेक लें। आप देख सकते हैं इन पराठों में अच्छी सी चित्तियां पड़ गई हैं और ये तंदूरी पराठा तवे पर बन करके तैयार है। कितना सुंदर सा सिक गया है। तो इस तरीके से आप भी घर पर बहुत ही आसानी से ये तवे पर तंदूरी पराठा बना सकते हैं और रेस्टोरेंट का मज़ा घर पर ले सकते हैं। आप देख सकते हैं ये कितना बढ़िया से सिक गया है दोनों साइड और एकदम क्रिस्पी सा लग रहा है। ये पराठे इसके पहले ठंडे हो जाएं, इन्हें हम फटाफट से गर्मा-गर्म सर्व कर देते हैं। इसे सर्व करने से पहले इसमें डालें ढेर सारा मक्खन या अपना मनपसंद बटर या देसी घी। इसके ऊपर ढेर सारा डालें ताकि ये पराठे एकदम घी में डूब जाएं और ये पराठे खाने का एकदम फुल मज़ा आ जाए।
गर्मा गर्म तंदूरी पराठा को अपने मनपसंद किसी भी अचार के साथ खा सकते हैं। मैंने लिया है लहसुन का अचार, जो ठंड के मौसम में इस पराठे का मज़ा दो गुना कर देगा। तो आप अपने मनपसंद कोई भी अचार या चटनी से भी इसे खा सकते हैं। बहुत ही लाजवाब सा बना है, आप देख सकते हैं ये देखने में कितना ज़्यादा स्वादिष्ट लग रहा है। तो सोचिए खाने में ये कितना ज़्यादा स्वादिष्ट होगा। अभी मैं थोड़ा सा आपके मुंह में पानी भी ला देती हूँ और इसे तोड़ कर दिखा देती हूँ। ये गर्मा गर्म तंदूरी पराठा और ये लहसुन का चटपटा अचार, वाह क्या स्वाद है, बहुत ही मज़ेदार है। तो अभी ये जो टेस्टी सा पराठा देखकर आपके मुंह में पानी आया है ना, उस पानी को अभी गट कर जाइए और ऐसा टेस्टी सा पराठा ज़रूर बना करके खाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये लाजवाब सा पराठा कितना ज़्यादा पसंद आया। दोस्तों, आपको ये तंदूरी पराठा बनाने की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे ही टेस्टी टेस्टी लाजवाब एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।